से परीक्षार्थियों को फेल नहीं करेंगे परीक्षक। जी हाँ दोस्तों, आप सब दोस्तों के लिए खुशखबरी की बात है कि एक दो अंक से अगर आप फेल हो रहे होंगे तो आपको ग्रेस मार्क्स देकर पास करा दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप सब दोस्तों के लिए खुशखबरी की बात है। पार्ट टू Session उन्नीस के बाईस के छात्र छात्रा पार्ट टू का कॉपी जांच हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो पार्ट टू के कॉपी जांच होने में एक दो नंबर से आप फेल नहीं होंगे दोस्तों। ठीक है, तो क्या न्यूज़ में दिया हुआ है आइए जानते हैं थोड़ा जूम कर कर। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है मुजफ्फरपुर यूनिवर्सिटी एक या दो नंबर से विश्वविद्यालय में अब कोई भी छात्र फेल नहीं करेगा। कॉपी जांच रहे परीक्षकों को परीक्षा विभाग की ओर से नसीहत दी गई है कि वह एक दो या तीन नंबर से किसी को भी फेल नहीं करे। पास मार्क में इतने कम नंबर हो तो उस छात्र को पास कर दिया जाए। पार्ट वन के रिजल्ट में कई छात्र एक या दो नंबर से फेल कर दिए गए हैं, जिससे छात्र आंदोलन कर रहे हैं। बिहार विश्वविद्यालय में अभी पार्ट टू की कॉपियों की जांच जारी है, इसलिए परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजय कुमार ने कहा कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि छात्रों को एक दो नंबर से फेल नहीं किया जाए। बिहार विश्वविद्यालय में कई परीक्षाओं में छात्रों को एक से दो नंबर से फेल कर दिए जाने के मामले सामने आए हैं। स्नातक से लेकर पीजी तक की परीक्षाओं में छात्रों ने कम नंबर से फेल होने पर आंदोलन किया था। पिछले वर्ष पीजी की परीक्षा में कई छात्रों को एक से दो नंबर से फेल करा दिया गया, जिसके बाद से आंदोलन हुआ है दोस्तों। ठीक है, कहने का मतलब है कि आप सभी दोस्तों का पार्ट टू का, जी हाँ दोस्तों, Session उन्नीस के बाईस का अगर छात्र है तो आपका जो पार्ट टू का, जी हाँ दोस्तों, पार्ट टू का अगर आपका एक या दो नंबर से फेल नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे एक और हम जूम करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे लिखा गया इस साल का जो एग्जाम आया है Session बीस से तेईस वालों का, पार्ट वन में केमिस्ट्री में कई छात्रों को आए शून्य अंक। पार्ट की परीक्षा जारी रिजल्ट में कई छात्रों को केमिस्ट्री में शून्य अंक आए हैं। एम से के बी कॉलेज की आशीषा कुमारी ने बताया कि उसने सभी सवालों के उत्तर लिखे थे, लेकिन उसे केमिस्ट्री की थ्योरी में शून्य अंक दिए गए हैं। उसी कॉलेज की सुप्रिया भारती को भी केमिस्ट्री में शून्य अंक आए हैं। एस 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 कॉलेज मुजफ्फरपुर के संदीप कुमार को भी केमिस्ट्री में शून्य अंक आए हैं। शून्य अंक आने से छात्र परेशान हैं और विश्वविद्यालय का चक्कर काट रहे हैं। पार्ट वन की रिजल्ट में गड़बड़ी पिछले दिनों छात्रों को विश्वविद्यालय में हंगामा भी किया था। कहने का मतलब है कि अगर आप सभी दोस्त Session उन्नीस से बाईस के पार्ट टू के स्टूडेंट है जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, तो आप सब दोस्तों के लिए खुशखबरी की बात है कि आपका एक, दो या तीन नंबर से फेल नहीं कराया जाएगा, उससे कम रहेगा तब होगा, ठीक है। लेकिन एक या दो नंबर से अगर आप फेल रहेंगे तो आपको पास करा दिया जाएगा गेस मार्क्स देकर। तो आप सब दोस्तों के लिए खुशखबरी की बात है, ठीक है। जैसे ही कोई और न्यूज़ निकल कर आ रहा है आपके एग्ज़ाम के लिए पार्ट थ्री का, तो हम ज़रूर वीडियो लेकर आएंगे। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए। मिलते हैं न्यू वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।